विधान सभा में 36 गड़ सरकार द्वारा प्रस्तुत बजट में प्रस्तावित प्रावधान वर्ष 2016-17 में कुल 70,000 करोड रुपे खर्चोंगे जो 2015-16 के तुल्ना में 6 प्रतिशत ज्यादा है वर्ष 2016-17 में कूल राजस्व 62,000 करोड रुपे संग्रहित होगा जो 2015-16 के तुलना में 5 प्रतिशत जादा है वर्ष 2016-17 के लिए सिक्षा, सडकों, पुलो, पैंशन, दवाईयों वा सार्वजनिक स्वास्थ के लिए आवंटित राशी में बढ़ुत्री की गई है इसकी विप्रित खाद एवं संग्रहन विभाग के लिए आवंटित राशी में काफी कटोती की गई है वर्ष 2016-17 में बिक्रीकर से 12,000 करोड रुपे की राशी प्राप्त होनी की संभावना है यद्धिपी बजट सरकार द्वारा तयार और प्रस्तुत किया जाता है लेकिन इसे पारित करने में विधान मंडल की एहम भूमिका होती है भारत के समविधान में यह व्यवस्था दी गई है कि केंद्री बजट संसद में प्रस्तुत और पारित किया जाएगा राज्यों का बजट संबंधित राजी की विधान सभा में प्रस्तुत और पारित किया जाएगा साथ ही सभी करों और वे की जाने वाली राशी के लिए सरकार को संसत या विधान सभा से स्विकृति लेनी होगी बजट पर संसदी नियंतरण के पीछे धारना यह है कि हमारा देश एक प्रजात आंतरिक देश है जिसमें चुने हुए जन प्रतिनिधियों को अधिकार दिये गए हैं वे चाहते हैं कि सरकारी राजस्व का सही उप्योग हो तथा कर संग्रहन करने की प्रणाली उचित और पारदर्शी हो सरकार द्वारा प्रस्तुत बजट आम लोगों के प्रति जवाब दे होना चाहिए इसके साथ ही लोग कल्याणकारी तथा देश की जनता की अपेक्षाओं के अनुरूप हो चुकि बजट सरकार की योजनाओं और विचारों का दरपन होता है इसलिए जन प्रतिनिधियों को यह भी सुनिश्चित करना चाहिए कि सरकार विकास के मार्ग पर चलती रहे और इस दिशा में भटके नहीं संसत का बजट सत्र लोगतांत्रिक प्रक्रिया का एक महत्रपूर हिस्सा होता है बजट पारित करने से पहले उस पर कई दिनों तक लंबी चर्चा की जाती है विपक्ष सरकार के बजट पर बहस, आलोचना और रचनात्मक सुझाओ देकर अहम भूमिका निभा सकती है सरकार की जवाब देही को लेकर आम लोगों की ओर से भी सीधा दबाव पड़ता है जनता की भागीदारी और बजट बजट सरकार के कारिक्रमों और नीतियों को अमल में लाने का एक माध्यम होता है पर्याप्त बजटिये प्रावधान और पैसे का समुचित प्रबंधन नहीं होने पर सरकार की योजनाएं और कारिक्रम केवल वादे बनकर रह जाते हैं